नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush Rai, आप देख रहे हैं THE QUESTIONHourBharat. आज हम लोग बात करेंगे कि उत्तर प्रदेश चुनाव में पिछले छः चरण में और आने वाला सातवें चरण में, जो कि आखिरी चरण होने वाला है, किसका कैसा परफॉर्मेंस है, कौन अब तक क्या कर रहा है, क्या पक्ष है, क्या विपक्ष है, किसका क्या मानना है, वो कौन लोग हैं जो चुनाव को एक तरीके से असर डालने की कोशिश कर रहे हैं, वो कौन लोग हैं जो आ, अभी से बताने लग गए हैं कि परिणाम क्या आ सकते हैं। हर तरह के पक्ष हैं। अगर आप न्यूज़ देख रहे होंगे और रशिया यूक्रेन की लड़ाई को अगर साइड में रख दें, क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर उसको कवर किया जा रहा है, तो आपको एक तरीके से एक कंफ्यूज्ड डाटा मिल रहा होगा कि एक्चुअली में हम किसी फैसले पे उतर ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि सब मिक्स बातें कर रहे हैं। लेकिन कुछ बातें हैं जो मेजॉरिटी में की जा रही है कि हाँ, अखिलेश यादव मजबूत हुए हैं, हाँ हो सकता है भाजपा की कुछ सीटें घटेंगी, लेकिन ये भी है कि आ तो भाजपा ही रही है, ठीक है, घूम फिर के सौ बात की एक बात। लेकिन कुछ पत्रकार, कुछ एक विंग ऐसा है, आ, मैं नाम नहीं लूँगा, ख़ासतौर पे उनका चैनल यूट्यूब पे ही है, तो उन्होंने वीडियो बनाई और आप पाएंगे, अगर आप समझ रहे हैं तो आप नाम कमेंट बताइएगा, कि आप पाएंगे कि उनकी हर अगली वीडियो में कैसे वो प्रो अखिलेश और एंटी बीजेपी, एंटी योगी और एंटी मोदी एक तरीके की मुहिम चला रहे हैं, सॉफ्टली ब्रेन वॉश करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने जजमेंट पास कर रहे हैं, फैसले सुना रहे हैं कि किसकी सरकार आ रही, कौन क्लीन स्वीप कर रहा है, किसका बुढ़िया बिस्तर बांधा जा रहा है। और वो व्यक्ति ऐसे ऐसी बातें कर रहा है, अगर आप वीडियो देखेंगे उनकी, और ऐसे कई पत्रकार हैं, उनका कहना है कि योगी अपने ही गढ़ में हार भी सकते हैं, भाजपा सौ सीटों के अंदर सिमट जाएगी, अखिलेश को बहुत बड़ी बहुमत मिलने वाली है, बहुत सारे अधिकारी उनको बहुत कुछ बातें बता रहे हैं। और उनका ये कहना है कि मैं एक न्यूट्रल पत्रकार हूँ जिसके ऊपर हमले हो रहे हैं, जो जिसके ऊपर सरकार सच सामने रखने के लिए आ, सजाएं दे रही है, जांचें करवा रही, पता नहीं क्या क्या करवा रही है। ऐसे कई पत्रकार हैं। एक पक्ष पे कोई खुद को न्यूट्रल कहता है, दूसरी पक्ष पे अगर आप खंगाल लें उसका ट्रैक रिकॉर्ड तो आपको पता चलेगा कि प्रो अखिलेश और एंटी बीजेपी कितना बड़ा कंटेंट है और क्या विचार रखता है। अब दूसरे व्यक्ति की बात करते हैं जिनका मैं नाम लेना चाहूँगा, क्योंकि पत्रकारों के ग्रुप का क्या नाम लूँ, एक व्यक्ति का क्या नाम लूँ, तमाम लोग हैं। आप जानते होंगे Subramanian Swamy को, जो हैं तो भाजपा के मेंबर, लेकिन वो इस बात के लिए हर जगह लोकप्रिय हैं, हर जगह जाने जाते हैं कि वो चाहे प्रो भाजपा हो चाहे एंटी भाजपा हो, जो बात है वो बात है। वो मोदी को भी क्रिटिसाइज़ करने में और कड़े से कड़े लहजे का इस्तेमाल करने से पीछे नहीं हटते। और इस बात से कोई वो नहीं है कि अगर कुछ बात होगी और उन्होंने कही है तो उसकी क्रेडिबिलिटी कुछ हद तक मानी जाती है, विपक्ष भी मानता है और एंटी बीजेपी वाले भी मानते हैं। तो स्वामी साहब ने क्या कहा है अब तक के चरण को लेके और आने वाले चरण को लेके। Thanks to the joint efforts of Yogi Adityanath and Swayamsevaks, the last two rounds of polling in UP has been very good for BJP. On the seventh it might be even better, hence majority for BJP in UP can not be ruled out.
अगर आसान शब्दों में कहें तो इनका कहना है कि अब तक की परफॉर्मेंस अच्छी रही है, चुनाव में वोट अच्छे तरीके से पड़े हैं, आगे भी अच्छे पड़ने की संभावना है और भाजपा की सरकार बन रही है, इसमें कोई दो राय नहीं, इसमें कोई इफ़ एंड बट की बात नहीं है। तो एक तरीके से आपके पास दो मत हैं। अगर आप जाति, समीकरण, हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद, डेवलपमेंट, अखिलेश के वादे, योगी के पुराने ट्रैक रिकॉर्ड, कुछ भी अगर उठा के देख लें, आप एक नतीजे पर नहीं आ सकते। आप नहीं कह सकते किसकी सरकार बन सकती है, आप नहीं कह सकते कि कौन बहुत बड़ी मेजॉरिटी ले आएगा, कुछ नहीं कह सकते। इस बार ब्रांड योगी को आजमाया जा रहा है, प्रचार मोदी के साथ साथ योगी को भी लेके किए जा रहे हैं। मोदी जी खुद मंचों पे कहते हैं कि योगी प्लस यूपी उपयोगी। जब मैं लखनऊ में निकला, लोगों से मैंने बात की, तो कुछ लोगों का एक दृढ़ निश्चय था कि भाजपा आए ना आए, लेकिन भाजपा की अगर सरकार बन गई और हम भाजपा का समर्थन कर रहे हैं तो सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि योगी जी को हम सीएम देखना चाहते हैं। विपक्ष भुनाना चाह रहा है कि योगी जी की बुलडोज़र वाली पॉलिसी को हम एक नेगेटिव पब्लिसिटी के रूप में जनता के सामने रखें, लेकिन योगी जी ने उल्टा दाव खेल दिया और कह दिया कि सारे बुलडोज़रों को मैं रिपेयर करा रहा हूँ, नए बुलडोज़र मंगवा रहा हूँ और अब बुलडोज़र तैयार हैं, चुनाव के बाद फिर चलने लगेंगे। तो उन्होंने उस चीज़ को अपने तरीके से ढाल लिया और उसको एक पॉजिटिव पब्लिसिटी में लेके चले गए। और इस बात को जनता ज़रूरत से ज़्यादा ही पसंद कर रही है, क्योंकि उनको समझ में आने लगा है कि उत्तर प्रदेश की जो पहले छवि थी गुंडा राज वाली, माफियाओं वाली, उत्तर प्रदेश और बिहार इस कुछ ऐसे नॉर्थ के राज्य हैं जो गुंडागर्दी, माफियागिरी, दबंगई, इन सब चीज़ों के लिए जाने जाते थे। लेकिन यूपी में अगर गुंडा राज ख़त्म हो रहा है, माफिया राज ख़त्म हो रहा है, जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता, कई कई सौ की, की तादाद में इनकाउंटर होना और माफियाओं का डर डर के रहना, ये बात क्लियर है कि एक डिसीजन मेकर ही ऐसा कर सकता है, वरना अब तक पहले क्यों नहीं हुआ। और इन्वेस्टमेंट तभी आता है जब वो राज्य, वो सिटी, वो देश एक बड़े पैमाने पे कहें तो जब सेफ फील करता है इन्वेस्टर। आए दिन दंगे हो रहे हैं, आए दिन लोगों में लूटपाट चल रही है, आए दिन कुछ भी हो रहा है, केओस का सिनेरियो है, तो ग्रोथ कभी नहीं हो सकती उस जगह की, उस स्टेट की, सिटीज़ की, किसी किसी भी एरिया की। तो जाहिर सी बात है एक फेयरलेस माहौल तो चाहिए था ताकि लोग ऑपरेट कर सकें, एग्जिस्ट कर सकें और ग्रो कर सकें स्टेट को एक साथ सबको लेके। तो अब देखते हैं आखिरी चरण में कैसे वोटिंग पड़ती है। अगर अभी भी कोई आलस कर रहा है उनके एरिया में जो चुनाव आने वाले हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप किसको वोट करिए, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि वोट करिए, एटलीस्ट वोट करके देखिए। कल को आप ये नहीं कह सकते क्रिटिसाइज़ करने से पहले कि इस नेता ने अच्छा काम नहीं किया, तो आपके पास जब पावर थी किसी को वोट करके चुनने की तो आपने क्यों नहीं किया, आप घर पे बैठे रहे। तो घर पे बैठने वाले क्रिटिसिज्म का हिस्सा नहीं बने तो अच्छी बात है। फिर भी अगर आपका विचार है कि कौन सरकार आनी चाहिए, कौन सीएम बनना चाहिए, तो आप कमेंट बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।